Gurukulprep daily headlines में आपका स्वागत है। एक नवंबर के मुख्य समाचार। विश्व शाकाहारी दिवस, स्वास्थ्य, कल्याण और पर्यावरणीय लाभ के लिए बिना पशु शोषण वाली जीवनशैली को बढ़ावा। कर्नाटक स्थापना दिवस, 1956 में कन्नड़ भाषी क्षेत्रों के एकीकरण का जश्न। भारत और Switzerland ने रेलवे के उन्नत बुनियादी ढांचे और तकनीकी सहयोग के लिए समझौते को नवीनीकृत किया। Wagh Bakri Tea Group को आर्थिक योगदान के लिए Generational Legacy Award से सम्मानित किया गया। Tata Power और IndusInd Bank ने छोटे व्यवसायों के लिए बिना जमानत के सोलर लोन देने के लिए साझेदारी की। Jio Financial ने भारतीय उपभोक्ताओं के लिए digital gold निवेश को सरल बनाने के लिए SmartGold लॉन्च किया। भारतीय तटरक्षक बल ने गोवा शिपयार्ड लिमिटेड से नए स्वदेशी गश्ती पोतों को सेवा में लिया। Jio Financial और BlackRock ने भारत में म्यूचुअल फंड की संयुक्त परियोजनाओं के लिए सहयोग किया। आयुष्मान भारत, 70 वर्ष से अधिक आयु के वरिष्ठ नागरिकों के लिए मुफ्त स्वास्थ्य कवरेज का विस्तार। चीन ने अपनी निम्न कक्षा की अंतरिक्ष स्टेशन के संचालन के लिए अंतरिक्ष यात्रियों का दल भेजा।
आज के Gurukulprep हेडलाइंस के लिए बस इतना ही। सुनने और अपडेट रहने के लिए धन्यवाद। याद रखें, ज्ञान सफलता की कुंजी है और हम आपको नवीनतम घटनाओं से अपडेट रखने के लिए यहाँ हैं। आप Gurukulprep dot com पर हर श्रेणी के टेस्ट प्रिपरेशन सकते हैं या प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आप Gurukulprep अपडेट्स ऐप भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। कल फिर हमारे साथ जुड़े महत्वपूर्ण समाचारों के लिए। तब तक जिज्ञासु बने रहें, प्रेरित रहें और सीखते रहें। आपका दिन शुभ हो।